नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। इस बार अपने कार्यक्रम में मैं आपके साथ चर्चा करूंगी दो तीन अहम सवालों पर। सबसे पहला सवाल यह कि जिस समय देश आजादी का 75वां साल उसका जश्न मना रहा था, ठीक उसी दिन देश की नागरिक Bilkis Bano के साथ सामूहिक बलात्कार करने वाले अपराधियों को जेल से छोड़ना, क्या यह गलत फैसला नहीं था? क्या यह देश और देश की महिलाओं का अपमान नहीं था? दूसरा सवाल, क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब बात करते हैं लाल किले से कि भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचारियों के खिलाफ नफरत होनी चाहिए, तो क्या उन्हें जो देश में उनकी आंखों के आगे, हमारी आपके आंखों के आगे बड़े-बड़े भ्रष्टाचार हो रहे हैं, वह क्यों नहीं दिखाई देते? सिर्फ Bundelkhand Expressway के गड्ढे में तब्दील होने का मामला ही नहीं, बांध बह रहे हैं, कहीं सड़क गिर रही है, यह सब मामले आखिर उन्हें क्यों नहीं दिखाई दे रहे? दोस्तों, सबसे बड़ा सवाल कि जिस समय हम, आप और पूरा देश आजादी की 75वीं सालगिरह मना रहा है और जिस तरह से जश्न पूरे देश भर में हुआ, और तो और प्रधानमंत्री ने अपने 1 घंटे 20 मिनट के करीब का जो भाषण था, जो लाल किले से उन्होंने दिया, उसमें महिलाओं के सम्मान की बात रखी, बड़े जोर शोर से दावा किया कि महिलाएं भारत के विकास क्रम में एक अभिन्न हिस्सेदार होंगी। ठीक उसी समय उन्होंने यह भी बात की कि महिलाओं के प्रति सोच बदलने की कोशिश है, आदि इत्यादि सब कुछ कहा, लेकिन जमीन पर उनकी पार्टी, उनकी पार्टी की जो सरकार चल रही है, उसने जो किया वह एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने, गृह मंत्री अमित शाह के सामने, क्योंकि उनके नेतृत्व में जो गुजरात की सरकार चल रही है, भाजपा का शासन है वहां पर, उसने जिस तरह से 15 अगस्त को सामूहिक बलात्कार करने वाले, नृशंस हत्याओं का जो आरोप जिन पे लगा, जिनको सजा सुनाई गई, ऐसे 11 कैदियों को छोड़ दिया। तो सवाल यह है कि क्या इसी तरह से देश की महिला का सम्मान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उनके नेतृत्व में जो भाजपा की सरकारें चल रही हैं, क्या यही रोल मॉडल है? यहां आप ध्यान से देखिए, ये जो चेहरा आपको दिखाई दे रहा है, यह भारत की नागरिक हैं। इंसाफ की बहुत लंबी लड़ाई लड़ी, बहुत हौसले के साथ लड़ाई लड़ी बिल्किस ने। बिल्किस वह महिला हैं जिन्होंने अपने ऊपर जो अत्याचार झेला, उसे मिलकर उसके खिलाफ जिस तरह से इंसाफ की लड़ाई लड़ी, उसके, उनके हर कदम पर जिस तरह से उनके शौहर याकूब पटेल ने साथ दिया, वह अपने आप में एक मिसाल है। लेकिन शायद जिस तरह से 15 अगस्त को उनके साथ सामूहिक बलात्कार करने वालों को छोड़ दिया गया, उसने जो मिसाल पेश की है वह बहुत डराने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लाल किले से जब अगले 25 सालों की बात करते हैं, भारत को 25 सालों में आगे ले जाने की बात करते हैं, तब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आने वाले 25 साल क्या भारतीय महिला के लिए इस तरह के होंगे, जहां बहुत मुश्किल से जो उसने इंसाफ हासिल किया, जिन बलात्कार करने वालों को, अपने परिजनों की हत्या करने वालों को सलाखों के पीछे पहुंचाया, उन्हें इस तरह से रिहा कर दिया जाएगा। यहां आप यह वीडियो देखिए, यह वीडियो जेल के बाहर का है। यह 11 बलात्कारी जब बाहर आते हैं तो किस तरह से इन्हें मिठाई खिला रहे हैं, टीका लगाया जा रहा है, जो सेलिब्रेशन हो रहा है वह याद दिला रहा है कि 2018 में जब एक बच्ची के साथ बलात्कार हुआ था जम्मू कश्मीर में, उस समय बलात्कारियों के पक्ष में जो जुलूस निकला था, तकरीबन वही दृश्य है, वही कैनवास है। दोस्तों, आज बहुत जरूरी है बिल्किस को याद करना। बिल्किस जिंदा मिसाल हैं रेजिस्टेंस की, रिजिलियंस की। बिल्किस के साथ 2002 में जब गुजरात में कत्लेआम का पूरा दौर चल रहा था, उस समय 3 मार्च को गुजरात के दाहोद जिले में लिमखेड़ा तालुक में उनके घर पर खूनी भीड़ ने हमला कर दिया था। उनके घर के 14 लोगों की निर्मम हत्या कर दी थी, जिसमें उनकी 3 साल की बेटी सालिहा भी शामिल थी, जिन्हें पत्थर पर पटक पटक कर मार दिया गया था। बिल्किस प्रेग्नेंट थी और वह लगातार जो तमाम अपराधी घुसे थे उनसे हाथ जोड़कर यह विनती कर रही थी कि वे उन्हें छोड़ दें क्योंकि वह प्रेग्नेंट हैं, लेकिन उनके साथ सामूहिक बलात्कार किया गया और फिर बलात्कारियों ने और हिंसक भीड़ ने यह सोचा कि यह महिला मर चुकी हैं और वे वहां से चले गए। इसके बाद तब से लेकर अभी तक जो संघर्ष बिल्किस ने किया है, अदालत में न्याय प्रणाली को पूरी की पूरी तरह जवाबदेह बनाने की कोशिश की है तमाम लोगों के साथ मिलकर, वह अपने आप में मिसाल है। 21 जनवरी 2008 को सीबीआई स्पेशल कोर्ट ने 13 लोगों को दोषी करार दिया, जिसमें 11 लोगों को आजीवन कारावास दिया गया।
मई 2017 में मुंबई हाई कोर्ट ने इस फैसले को कायम रखा। 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने बिल्किस को एक और राहत दी और कहा कि उन्हें 50 लाख रुपए का मुआवजा मिलना चाहिए। लेकिन देखिए उसके बाद से किस तरह से कितनी तेजी से चीजें बदलती हैं। 2022 में आजीवन कारावास की सजा पाए राधेश्याम शाह सुप्रीम कोर्ट में रिहाई की गुजारिश करते हैं। सुप्रीम कोर्ट भी बेहद चतुराई से और बेहद जल्दी एक तरह से ओके करते हुए गेंद को गुजरात सरकार के पाले में डाल देता है और गुजरात सरकार ने जो किया वह हम सबके सामने है। 15 अगस्त को उसने देश की महिलाओं को यह तोहफा दिया। उसने यह बताया कि जो लोग हत्या और बलात्कार करते हैं उन्हें रिहा करने के लिए किस तरह से पूरा सिस्टम काम करता है। यहाँ बहुत ज़रूरी है उन 11 लोगों के नाम आपके साथ शेयर करना। आप तस्वीर देख रहे हैं, यह 11 लोग जो सामने खड़े हैं, इसमें हैं जसवंत नाई, गोविंद नाई, शैलेंद्र भट्ट, राधेश्याम शाह, बिपिन चंद जोशी, केसर भाई वोहानिया, प्रदीप मोरदिया, बाका भाई वोहानिया, राजू भाई सोनी, मिथिलेश भट्टा और रमेश चंदानी। ये जो कार्रवाई की गुजरात सरकार ने, उस पर तमाम महिला संगठनों ने, मानवाधिकार संगठनों ने, राजनीतिक दलों ने बहुत गहरी आपत्ति जताई है और उन्होंने सीधे-सीधे सवाल किया है प्रधानमंत्री Narendra Modi से, गृह मंत्री अमित शाह से। उन्होंने कहा है कि जिस तरह से उनके नेतृत्व में जो सरकारें चल रही हैं, उन्होंने जिस तरह से बलात्कारियों के पक्ष में ये कदम उठाया है, इसका जवाब देश के प्रधानमंत्री और गृह मंत्री को, देश की महिलाओं को और देश के नागरिकों को देना पड़ेगा। जिस तरह से गुस्सा फूटा है और जिस तरह से यह जो मिसाल भी कायम करने की कोशिश की है सरकारों ने कि जब इतना जघन्य अपराध करने वाले लोग एक खास विचारधारा से जुड़े होते हैं तो उनके लिए सारा सिस्टम किस तरह से एक के बाद दूसरा कदम उठाता है और बहुत आसानी से वे बाहर आ जाते हैं। शायद गुजरात में जो चल रहा है, 2002 में जिस तरह का नरसंहार वहां हुआ था, उस पर जो व्हाइट वॉश करने की कोशिश चल रही है, वह हमारे आपके लिए निश्चित तौर पर एक खतरे की घंटी है। दोस्तों, जिस तरह से मिस्टर पीएम ने लाल किले से यह आह्वान किया कि वह भ्रष्टाचार और भ्रष्टाचार करने वालों के खिलाफ नफरत चाहते हैं लोगों के बीच, ऐसे में अचानक लगा कि जैसे वह भूल ही गए हैं कि 2014 से वही प्रधानमंत्री हैं, उन्हीं की सरकार चल रही है। वरना क्या यह संभव है कि उनकी आंख के आगे जो इतने बड़े-बड़े भ्रष्टाचार के नमूने सामने आ रहे हैं, जिस पे वे और उनकी राज्य सरकारें पूरी तरह से चुप हैं, यह क्या महज इत्तेफाक हो सकता है? अब आप देखिए ना Bundelkhand Expressway, जिसके बारे में इतना जबरदस्त दावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया, उद्घाटन किया, और उद्घाटन करने के चंद दिनों बाद जो तस्वीरें हमारे सामने आई कि किस तरह से वह पूरा एक्सप्रेसवे, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा बैठ गया, ढह गया। सवाल सीधा है कि जो सड़कें बन रही हैं ये हमारे आपके पैसे से बन रही हैं, और जिस तरह से ये बैठ रही हैं वह निश्चित तौर पर यह तो बताने के लिए काफी है कि यह निर्माण कार्य ईमानदारी से नहीं हुआ है। कोई कहेगा कि इसमें भ्रष्टाचार नहीं है तो शायद ही यह बात किसी को हजम होगी। अब देखिए जो लेटेस्ट खबर आई है, यह आई है कारम बांध से, जिसका एक हिस्सा बारिश में बह गया। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल से करीब 280 किलोमीटर दूर धार जिले में 304 से ज्यादा करोड़ रुपए की लागत से यह बांध बन रहा है। इस बांध की हालत खस्ता है, यह कभी भी सारा का सारा बह सकता है, रिसाव हो रहा है, एक हिस्सा इसका बह गया है। अब आप देखिए कि इस बांध के बारे में खुद शिवराज सिंह चौहान की सरकार यह मान चुकी है कि टेंडर में गड़बड़ी हुई है। तो सवाल है मिस्टर पीएम, क्या यह भ्रष्टाचार नहीं है? हिमाचल एक्सप्रेसवे की फोटो हमने देखी, वहां से जो खबरें आई हैं वह भी बता रही हैं कि एक साल के भीतर उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा गिर गया, बड़े पैमाने पर लोग फंसे, जान माल का नुकसान हुआ। सवाल बहुत सीधा है, यहां हम बहुत बड़ी लिस्ट नहीं पूछ रहे हैं आपसे, यहां हम आपसे यह नहीं पूछने जा रहे हैं कि जो 10 लाख करोड़ के बैड लोन आपने रफा दफा किए, जिसमें हमारा पैसा लगा था, देश की जनता का पैसा था, जो आपने कॉरपोरेट दोस्तों को दे दिया, या फिर पिछले 2 सालों में जो कॉरपोरेट टैक्स रेट की दरों में कटौती की आपने, जिससे जो राजस्व है उसमें 1.84 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ, या इस तरह के अनगिनत आंकड़े, हम वह सब नहीं रख रहे हैं आपके सामने। हम जो बड़े-बड़े घोटाले सामने आ रहे हैं, जो सड़कें और हाईवे गिर रहे हैं, सिर्फ उन पर ही पूछना चाह रहे हैं कि क्या यह भ्रष्टाचार मिस्टर पीएम आपके लिए नहीं है?
दोस्तों, देश में जातिवाद क्या है और छुआछूत किस कोने में नहीं है, इसकी मिसाल देना बहुत मुश्किल है। शायद पूरे देश में छुआछूत का जो गंध है वह फैला हुआ है। इस संदर्भ में जो दिल दहलाने वाली तस्वीर और खबर आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है वह राजस्थान के जालोर से आई हुई है। यह बच्चा इंद्र मेघवाल, जो 24 दिन तक जिंदा रहने की कोशिश कर रहा था और अंत में हिम्मत हार गया, यह सुरना गांव के सरस्वती विद्या मंदिर में तीसरी कक्षा में पढ़ता था। इसके अध्यापक छैल सिंह ने इसे सिर्फ इसलिए इतना बेरहमी से मारा क्योंकि इसने स्कूल में उस मटके से पानी पीने की हिम्मत की जो तथाकथित दबंग जातियां, अपर Caste के लिए था। अब आप देखिए कि इस स्कूल का सीधा ताल्लुक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से है। वह स्कूल जिस मनुस्मृति के आधार पर अपनी पूरी व्यवस्था को चला रहा था, वह मान के चलती है, वह विचारधारा दलितों को, वंचितों को बाहर रखती है सारे डिस्कोर्स से। और जिस तरह से इस बच्चे के साथ जो नाइंसाफी हुई, जिस तरह से इसे मारा गया और उसके बाद जिस तरह से पूरा का पूरा जो राजनीतिक घटनाक्रम है, वह इस बच्चे को न्याय दिलाने के बजाय इस बच्चे पे जुल्म करने और इसके परिजनों को सताने पर उतरा, उससे मामला बहुत साफ है कि जो जाति की गंदगी है वह ऊपर से लेकर नीचे तक बैठी है और यह मटका तो सिर्फ उसका एक सिंबल है। सवाल बहुत सीधा है कि जब देश में आज़ादी के 75 साल मनाए जा रहे हैं, उसे लेके जश्न मनाया जा रहा है, तब हमें और आपको सोचना होगा कि आखिर दलित और वंचित समाज इस आज़ादी को मृत उत्सव से क्यों जोड़ रहा है और उनके सवालों का जवाब किसी भी सरकार के पास क्यों नहीं है। और दोस्तों, अंत में देखिए यह वीडियो। यह वीडियो अपने आप में देशभक्ति की एक दूसरी ढंग की मिसाल दे रहा है। इसमें जो दिखाई दे रही हैं वह हैं 9 साल की बेटी मेहनाज कप्पन, पिछले 2 साल से जेल में बंद पत्रकार सिद्दीक कप्पन की बेटी। अब आप देखिए उन्होंने स्वतंत्रता दिवस पर जो कहा उसमें भारत का दिल धड़कता है।
आपको यहाँ याद दिला दें कि सिद्दीक कप्पन 5 अक्टूबर 2020 से जेल में बंद हैं। उन्हें उस समय पुलिस ने, उत्तर प्रदेश पुलिस ने गिरफ्तार किया था जब वह हाथरस जा रहे थे, जहां एक दलित बेटी के साथ सामूहिक बलात्कार हुआ था और उसके बाद उनकी मौत हुई थी, जिस पर हम तमाम पत्रकार दिल्ली समेत देश के अन्य हिस्सों से वहां पहुंचे थे। अब आप देखिए कि यह जो बच्ची है, ये जो सवाल उठा रही है, ये कितना अहम है। बच्ची मलयालम में बोल रही है, जिसका तर्जुमा हम आपको सुना रहे हैं। यह बच्ची केरल के मलप्पुरम में जिले में अपने स्कूल में जो इंडिपेंडेंस डे का फंक्शन चल रहा था, वहां इसने अपनी बात रखी। बच्ची ने कहा, साधारण नागरिकों की आज़ादी पर प्रतिबंध नहीं लगना चाहिए, इसे रोका नहीं जाना चाहिए। हर भारतीय नागरिक को बोलने की, अपने पसंद के धर्म को चुनने और उसे मानने की छूट है, आज़ादी है। साथ ही वह क्या खाए इसकी भी आज़ादी है। इस नन्ही सी बच्ची ने यह कहा, मैं सिद्दीक कप्पन की बेटी हूँ। वह भारतीय नागरिक हैं जिन्हें अपनी आज़ादी से महरूम किया गया है, जो कैद के अंधेरे में जीवन बिता रहे हैं। बतौर भारतीय नागरिक हमें अधिकार है हर उस व्यक्ति को माकूल जवाब देने का जो हमें कहता है कि देश छोड़कर चले जाओ। हमें, हम सबको साथ-साथ ही रहना है। शायद यही देशभक्ति का तराना है जो हमारे आपके दिलों में गंगा जमनी तहजीब के साथ-साथ बह रहा है। शुक्रिया।